इस video में मैंने वही बताया कि शुरू से लेकर एंड तक हमें सैंडिंग और कलर मिक्सिंग, फिर एक गोल्डन कलर, वो सब कैसे करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, हम टोटल कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि ब्लैक कलर है, टर्पेंटाइन और एक खाली डब्बा लिया है कलर मिक्सिंग करने के लिए। आप देख सकते हो मैंने ब्लैक कलर बताया था, वैसे ब्लैक कलर है। इसे हम पहले ये साइड में जो डब्बा लिया उसके अंदर निकाल देंगे और फिर इसे मिक्सिंग करेंगे टर्पेंटाइन डालकर। टर्पेंटाइन हम इसलिए डालते हैं दोस्तों कि कलर को हम पतला करना पड़ता है, थोड़ा बहुत गाढ़ा आता है इसलिए। इसका दोस्तों आप एक लीटर में दो सौ एम एल से ज़्यादा मत डालना ताकि वो पतला हो जाता है और फिर हमारा कोई काम का नहीं रहता है, या फिर तीन चार कोट और लगाना पड़ता है। उसके बाद अच्छे से मिक्सिंग कर लो ताकि हमारे जो Spray Gun की मदद से हम करने वाले हैं उसके अंदर आसानी से यह स्प्रे हो सके। दोस्तों ये इंको कंपनी की Spray Gun है, इसकी मदद से हम आज पूरा ब्लैक कलर का वर्क है वो करने वाले हैं। नीचे टैंक के अंदर हम आपको कलर डालेंगे और फिर दिखाएंगे। दोस्तों इसका आपको बाय करना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पे जाके आप बाय कर सकते हो। कलर को दोस्तों मैंने इस डब्बे के अंदर छान के रखा है। आपको टैंक में जब भी कलर डालो तो छान के ही डालना है ताकि आसानी रहे और जो हमारे नोजल है उसमें जाके कोई कचरा है वो जाम ना कर दे हमारे नोजल को। तो दोस्तों ये हमने ऑलमोस्ट कलर छान लिया। उसके बाद हम इसे गन के अंदर फिट करेंगे। फिट करने करते समय आपको दोस्तों याद रखना है, टैंक नीचे से लगता है तो कई बार होता है कि हमारे हाथों से टैंक गिर जाए या फिर अच्छे से फिट ना हो तो हमारा पूरा कलर नीचे गिर कर वेस्ट हो सकता है। वैसे मैं आपको बता दूँ ये टैंक छः सौ एम एल का है तो आपको उस हिसाब से अंदर कलर डालना है कि आपको कितनी ज़रूरत है। दोस्तों Spray Gun करने से पहले मैं आपको जो अभी आगे बताया था लोहे की, उसके प्रिपरेशन के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों जंग लगा था, यानी जंग लगा होता है, जैसे कि आप देख सकते हो अभी मैं सेंड कर रहा हूँ। जो भी जंग लगा है उसे हमें अच्छे से सैंडिंग करके या फिर जो हमारा ब्लेड है उसकी मदद से, पुट्टी ब्लेड की मदद से और फिर जहाँ पे प्लास्टर के दाने वो सब हटा देना है अच्छे से, ताकि हमारे जो कलर की मेटल की जो सरफेस है वो अच्छे से क्लीन हो जाए। तो गोल्ड का जो भी है उसके ऊपर भी हमें कलर करना है तो वहाँ से भी प्लास्टर हटा देना है। अच्छे से सैंड करो, सैंड करने के लिए 150 नंबर का सैंड पेपर यूज़ करो तो बेहतरीन रहेगा। और जहाँ पे ज़्यादा प्लास्टर लगा है वहाँ पे आप 80 नंबर का पेपर भी यूज़ कर सकते हो, उसकी मदद से हमें फिनिशिंग आएगी। और फिर 150 नंबर का सैंड पेपर से हमें अच्छे से सैंड कर लेना है ताकि हमारी जो इसकी क्वालिटी है मेटल की वो अच्छे से प्रिपरेशन हो जाए, फिर हमारे कलर में आसानी रहे। अब दोस्तों ये ऑलमोस्ट हमारा सैंड हो चुका है। इसके बाद हम Electric Spray Gun की मदद से इसे ऊपर स्प्रे करने वाला है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कितनी अच्छे से हम इसके ऊपर स्प्रे कर रहे हैं। ये स्प्रे आप कैसे करना है और इसका ट्यूटोरियल है वो हमने ऊपर आई बटन में video दिया है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो कि ये गन कैसे चलाते हैं, कैसे यूज़ करनी है और किस मात्रा में इसके अंदर कलर वगैरह कुछ डालते हैं या फिर उसके प्रेशर क्या रखना है, वो सब उसमें डिटेल में आपको दिखाया है। तो वो आई बटन में होगा video, वो एक बार चेक कर लीजिएगा।
दोस्तों ये पीछे न्यूज़पेपर लेके आपको बंदा खड़ा है तो आपको ऐसा लगेगा क्यों लगा है। तो दोस्तों ये इसलिए हमने लगा है कि जो कलर वेस्ट जा रहा है स्प्रे के मेटल के अलावा जो चिपक रहा है वो बाकी के घर पे जो जाके वहाँ पे किसी और चीज़ों को बिगाड़े नहीं, इसलिए हमने पेपर लगाया हुआ है। और दीवार थी बाहर की साइड, तो आप वो भी आपने नोटिस किया होगा कि सब जगह पे मैंने मास्किंग किया हुआ है न्यूज़पेपर बिछा के। वो भी इसलिए किया है कि ताकि जो हमारा दीवार का कलर है वो बिगड़े नहीं और वो भी फिनिशिंग के साथ अच्छा रहे और हमारा जहाँ पे ज़रूरत है वहीं पे कलर चिपके। और एक और दोस्तों मैं आपको बता दूं दोस्तों, जैसे कि आपका ये कलर हो जाए उसके बाद तुरंत हमें पेपर हटा लेना है ताकि हमारा कलर और पेपर दोनों आपस में चिपक ना जाए। ये करने के बाद मैं अभी आपको गोल्ड कलर के बारे में बताता हूँ। दोस्तों आप ये देख सकते हो गोल्ड कलर है, इसे हम हमारे जो ये अलग से डिज़ाइन किया हुआ है जो पैनल से इसके डिज़ाइन है उसके ऊपर करने वाला है। ये करने के लिए दोस्तों हमने आधे इंच का जो हमारा painting ब्रश होता है जिसकी वजह से हम ड्राइंग वगैरह करते हैं वो वाला यूज़ किया है ताकि उसके रेसे होते हैं वो काफ़ी बारीक और फाइन होते हैं, तो हमारे एक कोट में अच्छे से उसका फिनिशिंग आ जाए। दोस्तों ब्लैक कलर अगर नीचे दिख रहा है, जैसे कि ये ग्रिल से तो पहले कोई और कलर किया होगा वो दिख रहा है, तो हमें उसका भी ध्यान रखना है, वो अच्छे से छुप जाए वैसे कलर करना है। दो कोट की ज़रूरत पड़े तो दो कोट लगाना कंपलसरी हो जाता है दोस्तों। जब तक ये पूरी तरह से गोल्डन ना दिखे तब तक हमें इसके ऊपर जो ये गोल्ड कलर है वो लगाना है और उसके बाद इसे सूखने देना है। दोस्तों ये जब भी ब्लैक कलर लगाए तो उसे सूखने दो, फिर गोल्ड कलर करना है। ये ऑलमोस्ट दोस्तों हमारे एक सैंपल के लिए मैंने आपको दिखाया है, बाकी हमारा जो वर्क हो चुका है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, तो आपको आइडिया लग जाएगा किस तरह से हमने फिनिशिंग के साथ पूरा का पूरा किया है। ये दोस्तों आगे की ग्रिल्स कंप्लीट हो चुकी है, तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ आपको फिनिशिंग, जैसे कि video के स्टार्टिंग में दिखाया था वो यही ग्रिल्स थी दोस्तों, कितनी अच्छे से आई है आपको आइडिया लग चुका होगा। फिर से मैं बता देता हूँ, video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कीजिए। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।